नमस्कार दोपहर समचार में आपका स्वागत है प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने आज उत्तर प्रदेश के बस्ती में सांसद खेल महाकुम का उधाधन किया कहा खिलारियों को बेहतर प्रशिक्षण दिलाने के लिए खेल टूर्नमेंट को एक निरंतर आयूजित होने वाली प्रत्रिया बनाया जाना चाहिए निर्वाचन आयूग आज नरालेंड में घाले और तरपुरा विधान सभाजनावों की घोशना करेगा भारत की G20 अध्यक्षता के अंद्रगत पहली G20 स्वास्त कारे सम्हु की बैठक आज तिरुवनंत पुरम में जारी है केंड्रिय मंत्री भारती प्रवीन कुमार ने कहा महमारी से निपटने की नीती हमारी स्वास्त नीती का मुख्य हिस्सा होना चाहिए अमरीकी संसद में पाकिस्तान का प्रमुख गेर नेटो सहयोगी देश का दर्जा रद्ध करने के लिए विधहक पेश किया गया और हैदराबाद में भारत और न्यूजिलेंड के बीच पहले एक दिवसी अंतरराश्ट्रिय कुर्केट मैच में भारत का टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी करने का फैसला दुपहर समचार के साथ मैं रवी कपूर तरहनमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीजियो कॉन्फेंसिंग के माध्यम से उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में सांसद खेल महाकुम के दुधिये चरण का उदगाटन किया इस अफसर पर शिमूदी ने कहा कि खेल प्रतियों किताओं को खिलाडियों को बेहतर प्रशिक्ष्ण देने के लिए दिरंतर आयूजित किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि समाज में खेलों के प्रति सोच बदल रही है जिससे ओलम्पिक्स और पैरा ओलम्पिक्स में भारत का अब तक का स्वेश्ट प्रदर्शन रहा है साउसत खेल महाकुम्ब में अच्छा प्रदर्शन करने वाले युवा खिलाडियों को स्पोर्ट ऑथोरिटी आफ इंडिया के ट्रेनिंग सेंटर्स में आगे की ट्रेनिंग के लिए भी चुना जा रहा इससे देश की युवा शक्ति को बहुत लाब होगा इस महाकुम्ब में ही 40,000 से जादा हिवा हिस्सा ले रहें और मुझे पताया गया कि पिछले साल की तुल्ना में ये तीन गुना जादा है मैं आप सभी को मेरे सभी वा दोस्तों को इन खेलों के लिए देशारी शुब कामना है देता खेल महाकुम्ब के अंप्रगर्त विभिन खेल प्रतियोगिताओं कुष्टी, कबड़ी, खोखो, बास्केटबॉल, फुटबॉल, हौकी, शत्रंज, बैद्मिंटन और टेबल टेनिस का इंडोर और आउटओर आयोजन किया जाता है इनके अलावा निबंद, लेखन, पेंचिंग और रंगोली प्रतियोगिताओं का भी आयोजन किया जाता है लोगसभा सांसद हरिश द्विविदी द्वारा वर्ष दोजार इक्की से सांसद खेल महाकुम्ब का आयोजन कराया जा रहा है खेल महाकुम्ब एक नई पहल है इससे बस्ती जिले और आसपास के ख्षेत्रों के युवाउँ को अपनी खेल प्रतिवाउँ को दिखाने का विसर मिलेगा और खेल को केरियर के एक विकल्ब में रूप में चुनने की प्रेढ़ना मिलेगी खेल महाकुम्ब ख्षेत्र के युवाउं में अनुशासन, टीमवर्थ, स्वस्थ प्रतिसपर्धा, आत्मविश्वास और राष्ट्रवात की भावना उत्पन करने का भी प्रियास है तर्धान मंत्री कल करनाटक और महाराश्ट के दौरे पर रहेंगे, वे करनाटक में यादगीरी और कल बुर्गी जिलों में जाएंगे बाद में प्रधार्मंट्री मंबई में कई विकास कैरिक्रमों काउद घाटन और लोकारपन करेंगे तथा आधा चिला रखेंगे केंद्री मंट्री मंडल की बैठक आज नए दिल्ली में होगी इसकी अध्यक्षता प्रधार्मंट्री नरेंद्र मोदी करेंगे ये समाचार हमारी वेबसाइट newsonair.com slash hindi और हमारे मोबाइल अप newsonair पर भी उपलब थें Northeas Diary Programme, broadcast every Thursday at 5.30pm, brings very interesting and enchanting stories from the eight Indian states of Northeast India. Northeas Diary this week, on the 19th of January 2023, brings an exclusive interview with Asakho Chassi, proprietor of Hobbit Home and an adventure enthusiast. Looking forward to seeing you there. दो पहर समाचार में आपका फिर स्वागत है निर्वाचन आयोग अब से थोड़ी देर में नगलेंड मेगाले और त्रिपुरा विधानसभा के चुनाओं की तारिखों की घोशना करेगा इस समभन में आयोग ने आज प्रेस कॉन्फेंस का आयोजिन किया है नगलेंड विधानसभा का कारेकाल इस साल 12 मार्च, मेगाले विधानसभा का कारेकाल 15 मार्च और त्रिपुरा विधानसभा का कारेकाल 22 मार्च को समाप्त होने जा रहा है भारत की G20 अध्यक्षता के अंत्रगत G20 स्वास्त कारे समहु की पहली बैठक आज किरल के तिरुवनंत पुरम में शुरू हुई केंड्रे स्वास्त और परिवार कल्यान राजमंत्री भारती प्रमेन पवार ने तीन दिन की बैठक उटगाटन किया इस अफसर पर उन्होंने कहा कि महामारी से निपटने की नीती हमारी स्वास्त नीती का मुक्य हिसा होना चाहिए आज विश्व के देश एक दूसरे से जुड़े हुए हैं ऐसे में किसी भी तरह के स्वास्त संकर से आर्थिक संकर पैदा होता है डॉक्टर परवार ने कहा कि महामारी से बचाव और निपटने की तैयारी के लिए बहुक्षित्वे और बहुपक्षिय प्रयासों में समन्वे की जरुवत होती है केंद्री विदेश राज्य मंत्री वी मुरली धरन ने चिकतसा पधतियों और नवाचार की भारत की समरध्य संस्कृती पर प्रकाश डाला उन्होंने कहा कि त्रधानंत्वी नरेंद्र मोधी का एक प्रित्वी एक परिवार एक भविश्य का आहवान तेजी से वैश्वी कृत होती दुनिया के अनुरूप है इंडोनेशिया और ब्राजिल के ट्रोईका सदस्यों ने तीन स्वास्त प्रात्मिक्ताओं को सापित करने के लिए भारत की G20 की अधिक्षता की सरहना की उदगाटन समहरों में G20 सरसे देश, विशेश आमंत्रेदेश, अंतराष्ट्रे संग्छन, मंच और विश्व स्वास्त संग्छन तथा विश्व बैंक की प्रतिनिधी उपस्ते थे बैचक में तीन मुख्य प्रात्मिक्ताओं, स्वास्त आपात इस्तितियों से बचाव और निपटने की तैयारी, अवशेधी क्षेत्रों में सहयोग को मजबूत करना और सभी के लिए स्वास्त सुविधा उपलब्द कराने में सहयता के लिए डिजिटल स्वास्त नवाच पर चर्चा होगी। बैचक में G20 सरस्य देश, विशेश अमंत्य देश और अंतराष्टी संक्ठन के प्रतिनिधी भाग ले रहे हैं। नियाले ने कहा है कि वसूली 23 जनरी तक पूरी हो जानी चाहिए। राजय सरकार से इस समंद में एक अनुपालन रिपोर्ट दाखिल करने को कहा गया है। नैमूर्ती एके जैशंकरन नाम्यार और मुहम्मद नियाज की खंटपीट ने सपस्ट किया कि समंधित पक्षों को उनकी संपर्तियों को कुर्प करने के लिए पूर्व नोटेस जारी करने की आवशकता नहीं है। मामले के सनवाई 24 जनरी को की जाएगी। देश में पिछले 24 घंटों के दौरान कोविट के 128 नए मामले सामने आये हैं। स्वास्त मंक्राले ने बताया है कि इस दौरान 170 रोगी स्वास्त हुए हैं। स्वास्त होने की दर 98.8 प्रतिशत है। मंक्राले के नुसार देश में वर्तमान में 1,998 रोगियों का इलाया चल रहा है। राश्त व्यापी टीका करोण अभ्यान के अंद्रगत पिछले 24 घंटों में 96,000 याधिक टीके लगाए गए। अब तक कुल 220 करोड 16 लाग टीके लगाए जा चुके हैं। ये समाचार आकाश्वानी से प्रसारित किये जा रहे हैं। ताजा समाचार जानने के लिए आप हमारे चुटर हैंडल H.A.I.R. News Hindi को फॉलो कर सकते हैं। ये आकाश्वानी है। अमरीकी संसद में एक विधहक पेश किया गया है जिसमें पाकिस्तान का प्रमुख गैर नेटो सहयोगी का दरजा रद्धकर ने और पाकिस्तान को इस तरह का दरजा देने के लिए कुछ शर्तों के साथ राष्टपती से वाशिक प्रमानी करण की अविशक्ता के लिए कहा सदनों को इसे पारित करना होगा और इसे फिलहाल आविशक कारवाई के लिए सदन की विदेश कारे समिती के पास भेजा गया है। प्रतिभदता प्रदर्शित करने के लिए कदम उठाए हैं। इस जैशंकर मौलदीव पहुंचे हैं जहां वे द्विपक्षिय सहयोग पर कगती की समिक्षा करने के लिए मौलदीव के विदेश मामले के मंत्री अब्दुल्ला शाहित के साथ बातचीत करेंगे। दोनों कई समझोता ग्यापनों का वी अदान प्रदान करेंगे। विश्व का सबसे लंबा नरी क्रूज M.V. गंगा विलास बंगलादेश होकर डिब्रुगर के रास्ते बिहार में है। क्रूज में स्विजरलेंड के 32 परियाटक यात्रा कानल ले रही हैं। हमारे समवादाता ने खबर दी है कि क्रूज आज सिमरिया बेगुसराय पहुँचेगा। क्रूज के परिया तक आज सिमरिया में गंगा के तटवर की गाउं का परिभ्रमन कर लोगों से मुलाकात करेंगे। बिहार परियाटन विकास निगम के महाप्रवंधक अभिजीत कुमार ने आकासवानी को बताया कि रीवर क्रूज से रोजगार के नए आवसर पैडा होंगे। परियाटन की असीन समहावनाओं को भी रुशित करेगा। नए ने चैनल्स को लेंगे। दोनों पहलों हैं लोग आनन्द भी ले सकते हैं। दूजरा की हम लोगों परियाटन के मादम से देखें तो रोजगार भी हम लोगों मोहिया करेंगे और पानी के राशे से रोजग नदी क्रूज एंधी गंगा विलास में राजस्थान में जोडपूर के रंगीन लकडी के हस्तक्षिप से बना फरनीचर लगाय गया है। क्रूज की 28 कमरे, लॉबी, संडेक और रेस्टरों को एटनिक डिजाइन और राजस्थान के जीवनत रंगों को दर्शाने वाले फ दिवसी अंतराश्थ्री क्रिक्ट मैच में भारत ने टॉस जीत कर पहले बलेबाजी करने का फैसला किया है। ताजर समाचार मिलने तक भारत ने 14 ओवर में एक विकेट पर 75 रंग बना लिये हैं। इस श्रंखला में निउजलेंड भारत के साथ 3 2020 अंतराश्थ्री क्रिक् आज दूसरे रौन में चोट लगने के करण प्रतियोगिता से बाहर हो गए हैं। अमरीका के मैकेंजी मैक डॉनल्ड ने स्पेन के राफिल नडाल को 4-6-5-7 से पराजित किया। अंतमे मुखे समाचार एक बार फिर। प्रधान मंत्री नरेंद मोदी ने आज उत्तर हटन किया। कहा खिलारियों को बहतर प्रशिक्षण दिलाने के लिए खेल टूनामेंट को एक निरंतर आयोजित होने वाली प्रक्रिया बनाया जाना चाहिए। निर्वाजन आयोग अब से कुछ देर में आज नगलेंट मेगाले और द्रपुरा विधान सभा चनाव तारी का मुख्य हिसा होना चाहिए। अमरीकी संसर में पाकिस्तान का प्रमुख गैर मैटो सहयोगी देश का दर्जार रद्द करने के लिए विदहिक पेश किया गया। इसके साथ ही दोपहर समाचार का ये अंगसमात हुआ नमस्कार।